हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है how to use analog signal in delta programming. तो उससे अगर हमारा कोई टेम्परेचर ट्रांसमीटर है या मतलब जो भी फिजिकल क्वांटिटीज़ है वो हम फिजिकल क्वांटिटी में आउटपुट यहाँ पे जनरेट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए कौन से इंस्ट्रक्शन यूज़ होता है डेल्टा में। तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो उसी के ऊपर है कि एनालॉग के सिग्नल जो है physical quantity to physical quantity हमें कैसे चेक कर पाएंगे और कैसे इसको हम यूज़ कर सकते हैं प्रोग्रामिंग में। तो हमारे पास जो एलन ब्रैडली में है वो स्केल इंस्ट्रक्शन है, सीमेंस में देख सकते हैं तो वहाँ पे भी स्केल इंस्ट्रक्शन है। ओके, इसी प्रकार से डेल्टा में जो इंस्ट्रक्शन है वो भी स्केल इंस्ट्रक्शन है, उसका जो यूज़ करते हैं इंस्ट्रक्शन में उसको बोलते हैं SCLP। तो मैं यहाँ पे प्रोग्राम में आप देख सकते हो कि मैंने एक प्रोजेक्ट लिया है। ओके, मैंने एक एनालॉग सिग्नल के ऊपर मैं SCLP जो है वो इंस्ट्रक्शन मैंने यूज़ करके मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि वो इंस्ट्रक्शन से हमें यहाँ पे फिजिकल क्वांटिटी पैरामीटर में कैसे चेक कर पाएंगे। ओके, सिंपल। तो SCLP या इंस्ट्रक्शन क्या है वो पहले हम चेक करते हैं। तो मैं जस्ट यहाँ पे डबल क्लिक करके यहाँ पे इसके हेल्प में चला जाता हूँ। तो आप हेल्प में जाने के बाद यहाँ पे चेक कर पाएंगे कि जो इंस्ट्रक्शन है SCLP उसका फुल फॉर्म है पैरामीटर प्रोफेशनल कैलकुलेटर। ओके, तो उसमें जो सोर्स वन है वो मेरा वैल्यूज़ है जो यहाँ पे PLC को कनेक्ट होने वाला है। सोर्स टू है वो पैरामीटर है एंड डी जो है वो मेरा आउटपुट ऑपरेशन है। ओके, आउटपुट मेरा जो ऑपरेशन रिजल्ट जो रहेगा वो डी में जनरेट हो जाएगा। तो source one, source two and D जो है वो किस तरीके से वर्क होता है मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एस टू जो है वो मैक्स सोर्स एड्रेस है, एस टू प्लस वन, तो यानी ये आपने यहाँ पे डी वन थाउजेंड लिया है तो एस टू प्लस हो गया वन थाउजेंड एंड वन ऑटोमेटिकली, तो मिनिमम सोर्स इनपुट वैल्यूज यहाँ पे रहेगी। ओके, मतलब सोर्स आपको जो PLC का इनपुट पैरामीटर जो कनेक्ट होने वाला है, अगर सिस्टम बिट एड्रेसिंग रहेगी तो eight zero to eight thousand तक यहाँ पे एड्रेसेस आ जाएंगे। तो बीट ऑफ इंस्ट्रक्शन का ये यहाँ पे फंडा है, उस तरीके से हमें वो यूटिलाइज कर सकते हैं। ओके, तो एस टू हमारा रहेगा max source address, S two plus one रहेगा minimum source address, S two plus two रहेगा मैक्स डेस्टिनेशन एड्रेस। तो हमें जिसमें आउटपुट चाहिए, ओके, तो वो डेस्टिनेशन एड्रेस में चला जाएगा। एस टू प्लस थ्री जो रहेगा वो मिनिमम डेस्टिनेशन एड्रेस रहेगा। ओके, तो मैं जस्ट सिंपल यहाँ पे आपको दिखा सकता हूँ कि यहाँ पे नीचे आपको दिखा देता हूँ कि y is equal to K x plus B जो के। ओके, तो इससे क्या है, अब यहाँ पे ये लॉजिक जो है वो आपको पता चल जाएगा कि हमारा जो डी आउटपुट निकलेगा वो किस तरीके से निकलेगा। डी इज इक्वल टू जो हमारा डेस्टिनेशन आउटपुट है, D is equal to S one minus minimum source value into maximum source value minus minimum destination value in bracket divided by max source value minus minimum source value plus minimum destination minimum destination value. तो y is equal to K x plus B, जो हमारा ये जो ग्राफ है, स्लोप का जो ग्राफ है, उस तरीके से हमें आउटपुट यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। मतलब x एंड वाई डायरेक्शन में हमारा आउटपुट जो रहेगा वो हमें मिलने वाला है। ओके, वो कैसे मिलेगा मैं आपको एग्जांपल के तरीके से आपको बताने वाला हूँ वो कैसे वर्क होता है। ओके, तो सिंपल यहाँ पे देख सकते हो कि स्केल SCP instruction जो है, ओके, SCLP instruction में यहाँ पे देख सकते हो डी, ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो SCLP instruction में 140 जो मेरा सोर्स इनपुट है, डी टेन जो है वो मेरा आ, आ, मतलब जो programming S one S two जो मेरा आउटपुट ये रहेगा, programming इनपुट रहेंगे, एंड डी वन ज़ीरो वन जो है वो मेरा आउटपुट है, डेस्टिनेशन आउटपुट है। तो आप देख सकते हो हंड्रेड लिया है तो मेरा हो गया, ये हो गया मेरा सोर्स इनपुट का मैक्स वैल्यू, हंड्रेड प्लस वन हो गया, एस टू प्लस वन हो गया मेरा मिनिमम डेस्टिनेशन सोर्स वैल्यू, ये रहेगा मेरा डेस्टिनेशन वैल्यू, ओके, सोर्स का मैक्स वाला, एंड ये वाला चीज़ रहेगा मेरा सोर्स का मिनिमम डेस्टिनेशन वैल्यू। यानी PLC को जो इनपुट कनेक्ट करेंगे वो काउंट जो आने वाला है वो zero to K zero to K eight thousand में आने वाला है। वो उस तरीके से मुझे आउटपुट जो मिलने वाला है, जो आउटपुट मुझे चाहिए वो चाहिए मेरे को के ज़ीरो टू के हंड्रेड तक। यानी अगर मेरा टेम्परेचर ट्रांसमीटर हमने यूज़ किया है तो टेम्परेचर ट्रांसमीटर की रेंज मेरी जो है zero to hundred degree Celsius है। ओके, तो मैं उसके लिए मेरे डेस्टिनेशन एड्रेस क्या रहेगा, मुझे आउटपुट जो चाहिए वो क्या रहेगा, ज़ीरो टू वन थाउजेंड में रेंज डालूंगा, एंड मुझे PLC काउंट जो मिल रहा है वो ज़ीरो टू एट थाउजेंड तक मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे ज़ीरो टू एट थाउजेंड यहाँ पे काउंट डालूंगा। तो इस तरीके से हम S C P instruction use कर सकते हैं, उसको इस तरीके से हम कॉन्फ़िगर करेंगे। कॉन्फ़िगर करने के बाद मैं यहाँ पे ये इंस्ट्रक्शन कैसे वर्क होती है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपल मैं इसको ऑनलाइन जाता हूँ एंड ऑनलाइन जाने के बाद ठीक है, मैं यहाँ पे इसको देख सकते हो, यहाँ पे अभी सब ज़ीरो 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 है क्योंकि मैंने रन मोड में अभी डाला नहीं है। तो सिंपल मैं यहाँ पे इसको प्रोग्राम को रन मोड में डालता हूँ। रन मोड में जैसे आएगा इनपुट यहाँ पे हाई हो जाएगा। तो मेरा देख लीजिए यहाँ पे इनपुट जो है, सोर्स इनपुट जो है वो के ज़ीरो है। डी वन थाउजेंड देख लीजिए एट हंड्रेड आ गया, वन ज़ीरो वन आएगा के ज़ीरो आ जाएगा, वन थाउजेंड टू जो है वो मेरा के वन थाउजेंड आ जाएगा and D one thousand three जो है one hundred one hundred and three जो है वो के ज़ीरो आ जाएगा। ओके, जैसे मैं इनपुट यहाँ पे चेंज करूँगा तो उस तरीके से मुझे आउटपुट जो मिलने वाला है ज़ीरो टू फोर हंड्रेड में मिलने वाला है। सपोज मैं यहाँ पे अभी के आ, मेरा जो वैल्यूज़ रहेगा वो ज़ीरो टू एट थाउजेंड में आ जाएगा, तो मैं के एट थाउजेंड लेता हूँ। ओके, डी वन फोर्टी में देख लीजिए डी वन फोर्टी मेरा सोर्स इनपुट है। ओके, के एट थाउजेंड लेता हूँ तो आउटपुट देख लीजिए मेरा हंड्रेड आ गया, क्योंकि हमने ज़ीरो टू हंड्रेड में उसको कॉन्फ़िगर किया है, तो मेरा क्या आ गया आउटपुट हंड्रेड आ गया। अब मैं यहाँ पे देख दिखा देता हूँ आपको, मैं अगर यहाँ पे फोर थाउजेंड करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए फिफ्टी आ गया, और मैं यहाँ पे टू थाउजेंड काउंट करता हूँ तो देख लीजिए ट्वेंटी फाइव आना चाहिए, या फिर यहाँ पे सिक्स थाउजेंड करता हूँ तो सेवेंटी फाइव आएगा, और यहाँ पे मैं अगर ज़ीरो करता हूँ तो ज़ीरो आउटपुट आ जाएगा। यहाँ पे मैं वन थाउजेंड करता हूँ तो ट्वेल्व आउटपुट आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे सेवन थाउजेंड करता हूँ तो आउटपुट मेरा एटी सेवन आ जाएगा। इस तरीके से इस तरीके से आपका जो कॉन्फ़िगर है, मतलब जो भी टेम्परेचर रेंज रहेगा वो मेरा PLC के साथ जो मेरा काउंट मिलने वाला है ज़ीरो टू एट थाउजेंड मिलने वाला है, एंड जो आउटपुट जो मेरा मिलने वाला है वो टेम्परेचर रेंज के ऊपर जो भी इंस्ट्रूमेंट रेंज रहेगा वो मेरे यहाँ पे ज़ीरो टू वन हंड्रेड अगर रहेगा तो वन हंड्रेड तक जाएगा, या फिर जो भी रेंज रहेगा वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। उस तरीके से डेस्टिनेशन में जो आउटपुट निकलेगा तो इनपुट वैल्यू वन फोर्टी में आ जाएगी और आउटपुट वैल्यू वन टेन में आ जाएगी। इस तरीके से S C P L instruction आप यूज़ कर सकते हो और इसका यूटिलाइज करके आपका जो फिजिकल पैरामीटर की वैल्यूज़ है वो उस तरीके से यहाँ पे चेक कर सकते हो, और ये यूटिलाइज हम कर सकते हैं प्रोग्रामिंग के अदर फंक्शन में कंपैरिजन में, या भी जो भी लॉजिकल ऑपरेशन है वहाँ पे हम SCP instruction इस तरीके से आउटपुट उसके यूज़ कर सकते हैं। Thank you.